ईरान का कहना है कि उसने यूरेनियम एनरिचमेंट के लिए नए और उन्नत तकनीक वाले सेंट्रीफ्यूज उपकरणों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। सेंट्रीफ्यूज का इस्तेमाल यूरेनियम के रासायनिक कणों को एक दूसरे से अलग करने के लिए किया जाता है। ईरान ने 2015 में दुनिया के कई देशों के साथ जो परमाणु समझौता किया था, उसके उल्लंघन में ये ईरान का अगला कदम है। इससे पहले ईरान ने कहा था कि परमाणु संवर्धन के लिए रिसर्च और डेवलपमेंट से जुड़ी सभी रिस्ट्रिक्शंस को वो खत्म करेगा। ईरान के परमाणु एजेंसी के प्रवक्ता बेहरूज कमलवंडी का कहना है कि ऐसे 40 सेंट्रीफ्यूज ने अब काम करना शुरू कर दिया है और संवर्धित यूरेनियम का इस्तेमाल परमाणु ऊर्जा के साथ साथ परमाणु हथियार बनाने के लिए किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि ईरान अपने कदम वापस ले सकता था अगर बाकी देश समझौता मानने के लिए तैयार होते और उस पर प्रतिबंध नहीं लगाते। अमरीकी प्रतिबंधों के जवाब में ईरान ने जुलाई में दो कमिटमेंट्स का पालन करना बंद कर दिया था। अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ईरान को नए समझौते पर बातचीत करने के लिए मजबूर करना चाहते हैं, जिसके तहत ईरान को अपना परमाणु कार्यक्रम अनिश्चित काल के लिए बंद करना होगा, साथ ही बैलिस्टिक मिसाइलों के विकास की दिशा में हो रहे काम को रोकना होगा। लेकिन ईरान अब तक इससे इनकार करता रहा है। साल 2015 में हुए समझौते में शामिल दूसरे देश ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, चीन और रूस इसे बरकरार रखना चाहते हैं और इसके लिए कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन ईरान पर America ने कई प्रतिबंध लगाए हैं, जिसके कारण ईरान के तेल निर्यात में भारी गिरावट आई है। इसकी मुद्रा की कीमत भी घटी है और महँगाई दर में बढ़ोतरी देखी गई है। इसी बीच ईरान ने कहा है कि उसका परमाणु कार्यक्रम शांतिपूर्ण है और वो परमाणु कार्यक्रमों पर नजर रखने वाली अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के निरीक्षकों को उसके काम पर अनुमति देना जारी रखेगा। अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने इसी साल 1 जुलाई को बताया था कि ईरान ने संवर्धित यूरेनियम की सीमा का उल्लंघन किया है। इसके छह दिनों के बाद ईरान ने यूरेनियम की 4.5 फीसदी कॉन्सेंट्रेशन से एनरिचमेंट शुरू कर दी थी। उसका कहना था कि वो अपने बुशहर पावर स्टेशन के लिए ईंधन बनाना चाहता है। परमाणु समझौते के तहत इसकी सीमा तीन दशमलव छह सात फीसदी तय की गई थी। हालाँकि परमाणु हथियारों के लिए यूरेनियम को 90 फीसदी या उससे ज्यादा तक संवर्धित किया जाता है। समझौते के तहत अनुसंधान और विकास को इस तरह से जारी रखने की अनुमति दी जाती है कि संवर्धित यूरेनियम तय मात्रा से ज्यादा जमा नहीं किया जा सके। ये I R छह और I R आठ सेंट्रीफ्यूज के टेस्ट की भी इजाजत देता है। ये सेंट्रीफ्यूज यूरेनियम एनरिचमेंट ज्यादा तेजी से कर सकता है। साल 2024 के बाद ईरान 30 I R छह सेंट्रीफ्यूज तक का टेस्ट शुरू कर सकता है। माना जाता है कि इस पूरी प्रक्रिया से परमाणु बम बनाने की गति में तेजी आ जाएगी। परमाणु समझौते को पूरी तरह पालन करने के बदले फ्रांस ने ईरान को 15 बिलियन डॉलर का तेल खरीदने की पेशकश की है, जिसका ईरान के अधिकारियों ने स्वागत किया है। ये ईरान के लिए विदेशी मुद्रा हासिल करने का एक मौका होगा।
हालाँकि एक वरिष्ठ अमेरिकी अधिकारी ने रॉयटर्स समाचार एजेंसी को बताया कि ट्रंप प्रशासन को फ्रांस की पेशकश पर शक है। इस सब के बीच भारत को America और ईरान के इस झगड़े से क्या दुविधा है? भारत अपनी मध्य पूर्व या पश्चिम एशिया नीति में अभी तक ये कहता रहा है कि भारत स्वतंत्र बायलेटरल रिलेशंस बनाने के काबिल है और इसके लिए किसी पर डिपेंड नहीं है। इस इलाके के लिए भारत की विदेश नीति के तीन पिलर्स हैं। पहला, खाड़ी के अरब देश, दूसरा ईरान और तीसरा इसराइल है और तीनों के साथ भारत के अच्छे संबंध हैं। प्रोफेसर हर्ष पंत कहते हैं, भारत के सामने दुविधा ये आएगी कि जैसे जैसे ईरान पर प्रतिबंधों का शिकंजा कसेगा, जिस तरह से ईरान को अलग थलग किया गया है, उसमें भारत को तय करना पड़ेगा कि वो ईरान के साथ कितनी दूर तक चलना चाहता है। अरब देशों, इसराइल और America में भी भारत का बहुत कुछ दांव पर लगा है। भारत की ऊर्जा जरूरतों और ईरान पर डिपेंड होने का जिक्र करते हुए प्रोफेसर हर्ष पंत कहते हैं कि भारत को ये देखना पड़ेगा कि उसकी एनर्जी पॉलिसी पर क्या असर पड़ रहा है। इतने प्रतिबंध लगने के बाद भारत ईरान के साथ बहुत कुछ नहीं कर सकता। भारत सरकार ये ज़रूर कह सकती है कि हम इन प्रतिबंधों को नहीं मानते हैं, लेकिन तेल की पूरी अर्थव्यवस्था, परिवहन, बीमा और लॉजिस्टिक्स पूरी तरह से America पर डिपेंड करते हैं। इसलिए भारत सरकार भले ही प्रतिबंधों को ना माने, लेकिन कंपनियों को प्रतिबंधों के हिसाब से ही चलना होगा। भारत के लिए अगली दुविधा ये है कि वो ईरान के साथ अपने संबंधों को कैसे संतुलित करे। ईरान के साथ सिर्फ तेल का संबंध नहीं है, भारत ने चबहार बंदरगाह में बड़ा निवेश किया है। चबहार से भारत मध्य एशिया में मजबूत होना चाहता है, लेकिन प्रतिबंधों की वजह से भारत ईरान संबंध उस तरह से आगे नहीं बढ़ पाएंगे जिस तरह से भारत चाहता है। इसमें कई पहलू हैं और इन सारे पहलुओं में भारत की दुविधा बढ़ेगी। अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत को ऑप्शंस की तलाश करनी होगी और क्या उनकी पूर्ति America कर पाएगा, ये देखने वाली बात होगी।